Study IQ IS अब तयारी हुई अफोर्डिबल Advent of Babur Welcome to Study IQ मेरा नाम है आदेश सिंग दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि 1526 में मुगल एंपायर की शुरुवात इंडिया में हुई Delhi सल्तनत के आखरी रूलर इबराहिम लोधी को बाबर ने First Battle of Panipat में डिफीट करके मुगल डाइनेस्टी की स्थापना की मुगल एंपायर ने इंडिया में 200 सालों से ज्यादा के लंबे समय तक राज किया पर क्या आप ये जानते हैं कि बाबर ने इंडिया को किन कंडिशन्स में इंवेड किया और क्यूं किया उसके रूल में हुए important political, social और economic changes क्या थे तो दोस्तों इन सब मुद्दों पर आज हम बात करेंगे इस lecture में लेकिन बाबर के इंवेजन को समझने के लिए हमें Central Asia से शिरुवात करनी होगी उन circumstances को समझना होगा जिनके चलते बाबर को इंडिया इन्वेड करना पड़ा तो आईए चलते हैं Central Asia Central Asia and Barber कहानी शुरू होती है 15th century से जब Central और West Asia में कुछ important political changes देखने को मिले 14th century में Mongol Empire का disintegration हुआ और तेमोर ने अपना Empire सेट अप किया उसका Empire Lower Volga River से Indus तक extend हो चुका था जिसमें Asia Minor यानि Modern Turkey Iran Trans-Oxiana Afghanistan और Punjab के कुछ parts included थे 1405 में तेमोर की डेथ हुई ये वही तेमोर था जिसने 1398 में इंडिया को invade किया था और तुगलग डाइनस्टी को disintegration की तरफ ले गया खेर mid 15th century में तिमोरिद्स का डिकलाइन होना शुरू हो गया और उनके डिकलाइन से दो नई powers फोर फ्रंट में आई नौर्थ में उस्बेक्स जो की एक टरकु मॉंगोल ट्राइब थी और वेस्ट में सफविद्स जिसने इरान को डॉमिनेट करना स्टार्ट कर दिया था इरान के वेस्ट में आउटमन टर्क्स की पावर भी बढ़ रही थी इन तीन एमपायर्स यानि उस्बेक्स सफविद्स और आउटमन्स में कॉन्फिक्ट इनेविटबल था 1494 में 12 साल की एज में जहीरुदीन मुहम्मद बाबर ने फरगाना पर सकसीट किया जो की ट्रांस ऑक्सियाना में एक छोटा सा स्टेट था बाबर तिमूर और चंगेज खान का डिसेंडेंट था और चगताई टर्किक ओरिजिन का था 1483 में अंदी जान फरगाना वैली में हुआ जो की आज की उस्बेकिस्तान में है बाबर के फादर उमर शेक मिर्जा फरगाना के गवनर थे और बाबर उनका एल्डेस्ट संथा उस्बेक चीफ शेबानी खान ने बाबर को डिफीट करके समरकंद पर कबजा कर लिया जिसकी वज़े से बाबर को 1504 में काबुल की तरफ जाना पड़ा और उसे कॉंकर किया बाबर ने अपना होमलेंड वापस हासिल करना चाहा लेकिन अफसोस उसे नाकामी ही मिली हेराथ और खुरासान को कॉंकर करने के लिए अब उस्बेक्स और सफाविट्स में कॉंफिक्ट हुआ जिसमें सफाविट्स की विक्ट्री हुई इसके बाबर ने इरेनियन फोर्सेस की मदद से दोबारा समरकंद को रिकवर करने की कोशिश की बाबर को समरकंद का राजा बना दिया गया लेकिन इस शर्त पर कि वो इंडिपेंडेंट रूलर ना होकर एक इरेनियन प्रोविंस का गवर्नर होगा इसी बीच उसबेक्स ने खुद को डिफीट से रिकवर किया और फिर से बाबर को 1512 में डिफीट किया जिसके चलते बाबर को वापस काबूल आना पड़ा इसके बाद आटमन टर्क्स ने फाइनली सफाविद्स को डिफीट किया और ट्रांस ओक्सियाना वापस उसबेक्स के रूल में चला गया जिसकी वज़े से बाबर के लिए एक बार फिर उसबेक्स थ्रेट बन गए इन डिवेलपमेंट्स ने बाबर को इंडिया की तरफ एक्सपैंड करने पर मजबूर कर दिया सेंट्रल एजिया के दूसरे इंवेडर्स की तरह है बाबर भी इंडिया की फैबिलिस वेल्थ से अट्राक्टिट था बाबर के एंसेस्टर टीमूर ने ना सिर्फ इंडिया में प्लन्डर किया बलकि पनजाब के कुछ एरियाज को एणिक्स भी किया था कई generations तकी areas तिमूर के successors के possession में रहे जब बाबर ने अफगानिस्तान को conquer किया तो उसको ऐसा feel हुआ कि इन areas पर उसका legitimate right है पंजाब पर नज़र रखने का एक और कारण था काबुल में state income बहुत ही कम थी क्योंकि ये region एक semi-arid region था जहां sources of production कम थे Historian Abul Fuzzle बताते हैं कि बदाक्षान कांदहार और काबुल की income इतनी भी नहीं थी जिससे army की requirements fulfill हो सके इस meager income से उसके bags और kinsmen को भी income देना मुश्किल था उस bag danger के चलते बाबर इंडिया को एक refuge की तरह भी consider कर रहा था अब देखते हैं North Western India में ऐसे क्या developments हुए जिसने बाबर को इंडिया में entry का मौका दिया developments in North Western India North West India में political situation बाबर की entry के लिए fruitful थी 1517 में सुल्तान सिकंदर लोदी की death हुई और उनको इब्राहिम लोदी ने सकसीड किया strong और centralized empire बनाने के इब्राहिम लोदी के effort ने अफगान चीफ्स और राजपूट्स दोनों को अलामड कर रखा था पंजाब का गवर्नर दौलत खान लोदी सबसे powerful अफगान चीफ था भीरा के frontier tracks को annex करके सुल्तान के साथ अच्छे relations बनाने के साथ ही वो अपनी position को strengthen करना चाहता था 1518-19 में बाबर ने भीरा के powerful fort को conquer किया और दौलत खान और इब्राहिम लोधी को पैगाम भिजवाए इस पैगाम में Turks के areas जैसे पंजाब को seed करने की बात कही गई लेकिन दौलत खान ने बाबर के envoy को detain कर लिया बाबर को किसी कारण से काबूल वापस जाना पड़ा जिसके चलते दौलत खान ने फिर से भीरा को capture कर लिया 15-20-21 में बाबर ने फिर से इंडस cross करके भीरा और सियाल कोट को easily capture कर लिया इसी बीच कांधार में हुई एक reward को suppress करके बाबर ने फिर से इंडिया पर ध्यान केंद्रित किया शुरू में दौलत खान बाबर को repulse करता रहा लेकिन अब उसको लगा कि बाबर strong है यही वो समय था जब दौलत खान ने अपने संद दिलावर खान की leadership में बाबर के पास एक embassy भेजी और बाबर को इंडिया में invite किया और इबराहिम लोधी को displace करने को suggest किया ऐसा possible है कि इसी दौरान राणा सांगा ने भी बाबर को एक messenger भेजा और इंडिया को invade करने के लिए invite किया अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं battle of पानिपत के बारे में first battle of पानिपत इबराहिम लोधी और बाबर के बीच अब conflict inevitable था दोनों armies का आमना सामना पानिपत में हुआ बाबर की आमी numerically inferior थी इंडिया में gunpowder का इस्तिमाल gradually develop हो रहा था यानि इंडिया में gunpowder तो known था लेकिन artillery में उसका इस्तिमाल बाबर के आने के बाद ही common हुआ सुल्तान इबराहिम लोधी बाबर की strategy से वाकिफ नहीं थे early setbacks के बाद भी सुल्तान ने valiantly fight किया लेकिन उनकी death हुई और बाबर की victory Battle of Panipat को Indian history की एक decisive battle कहा जाता है इस battle ने लोधी power को तोड़ा और डेली और आगरा तक के region को बाबर के control मिलाया बाबर अब डेली का emperor बना आगरा में stored treasures ने बाबर को उसकी financial difficulties से relief कर दिया अब उसके सामने जौनपुर तक की rich territory open थी लेकिन अभी उसको दो hard fought battles का सामना भी करना था एक मेवाड के राणा सांगा के against और दूसरी eastern अफगान्स के against इसके बाद ही वो इस region पर अपना control consolidate कर पाता इस angle से देखा जाए तो battle of panipat इतना decisive भी नहीं था लेकिन ये सच है कि इस battle ने North India की domination के एक नए phase की शुरुआत की आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि battle of panipat के बाद बाबर को क्या difficulties phase करनी पड़ी जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे battle of khanva की battle of khanva बाबर के bakes यानी commanders इतनी लंबी campaign के लिए ready नहीं थे hot weather के start होते ही उनकी misgivings बढ़ गई थी वो एक strange और hostile land में थे बाबर अपनी autobiography बाबर नामा में बताते हैं कि इंडिया के लोगों ने remarkable hostility का प्रदर्शन किया बाबर को ये मालूम था कि सिर्फ इंडिया के resources ही अब उसको एक strong empire establish करने में मदद कर सकते हैं और उसके bakes को satisfy भी इसी से किया जा सकता है इसके चलते बाबर ने एक firm stand लिया और इंडिया में रुकने का decision लिया और जो बेग्स वापस जाना चाहते हैं उनको वापस काबुल जाने की permission दी बाबर का इंडिया में रहने का ये decision अब उन्हें राणा सांगा से direct conflict मिलाया राणा सांगा ने मालवा के governor महमूद खलजी को defeat करके अपना influence आगरा के पास एक small river पिलिया खार तक extend कर दिया था इंडो गैंजेटिक वैली में बाबर के empire के establish होने से राणा सांगा के लिए threat पैदा हो गया राणा सांगा ने बाबर को expel करने के लिए या at least पंजाब तक confine करने की preparations चालूगी बाबर ने सांगा को agreement breach करने के लिए accuse किया बाबर का कहना था कि सांगा ने उसे इंडिया invite किया और इब्राहिम लोधी के against join करने का promise किया था सांगा के promises के बारे में जानकारी नहीं है ऐसा possible है कि उन्होंने ये hope किया होगा कि तिमूर की तरह बाबर भी डेली को sack करने के बाद withdraw कर लेंगे लिकिन इंडिया में रहने के बाबर के decision ने situation बदल दी कई अफगान्स including इब्राहिम's younger brother महमूद लोधी राणा सांगा के पास मदद के लिए इस hope में कि अगर सांगा की victory हुई तो डेली का throne regain कर सके मेवात के हसन खान मेवाती ने भी सांगा की तरफ से army join की लगभग सभी राजपूत rulers ने राणा सांगा की मदद करने के लिए contingents भेजे बयाना जैसे मुगल posts के against राणा सांगा की early successes ने बाबर के soldiers को demoralize कर दिया उनको rally करने के लिए बाबर ने सांगा के खिलाफ war को जिहाद घोशित किया बाबर ने wine के sale और purchase को bang कर दिया और Muslims पर लगाये जाने वाले customs taxes को abolish कर दिया इस background में 1527 में battle of khanva हुई khanva राजस्थान के भरतपूर district में है इस battle में भी बाबर की army inferior numbers में थी पानीपत के battle की same strategy का use करके बाबर ने सांगा को defeat किया with great slaughter राणा सांगा escape कर गए और बाबर के खिलाफ दोबारा conflict करना चाहते थे लेकिन उनके nobles ने ही उनको poison दे दिया इस तरह से राजस्थान के most valiant warrior की death हो गई battle of khanva की victory के बाद बाबर ने डेली आगरा में अपनी position secure कर ली इसके बाद गौलियर, ढोलपूर etc. जैसे forts को conquer करके बाबर ने further expansion किया हसन खान मेवाती से अलवर के large parts को भी annex किया इसके बाद बाबर ने चंदेरी के राजपूट्स को defeat करके उसको capture किया इस defeat में राजपूट स्टेट की सभी women ने जोहर पफॉर्म किया Eastern UP में अफगान्स की बढ़ती activities के चलते बाबर को इस region में अपनी further campaigns को रोकना पड़ा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बाबर और अफगान्स के conflict के बारे में The Afghans भले ही अफगान्स को defeat पहले ही कर दिया गया था लेकिन अभी उनको मुगल रूल में reconcile नहीं किया गया था Eastern UP अभी भी अफगान चीफ्स के domination में था इन चीफ्स का allegiance तो बाबर की तरफ था लेकिन वो मुगल रूल को knock-off करने के लिए prepared थे अफगान्स सर्दार्ज के पास बेंगौल के रूलर नुसरत शाह की बैकिंग थी कुछ समय पहले अफगान्स ने Eastern UP से मुगल officials को बाहर निकाला था और कनौज तक पहुच गये थे लेकिन उनकी सबसे बड़ी weakness थी lack of a popular leader इसी समय इबराहिम लोधी का brother महमूद लोधी बिहार पहुचा अफगान्स ने उसको अपना ruler renounce कर दिया और उसके अंडर strong हो गए इस threat को बाबर ignore नहीं कर सकता था इसलिए 1529 में वो आगरा छोड़कर East के लिए निकला गंगा को cross करके बनारस के पास घागरा रिवर की crossing में बाबर ने अफगान्स और नुसरत शाह की combined armies को face किया भले ही बाबर ने बेंगॉल और अफगान armies को retreat करने पर मजबूर कर दिया उसकी decisive victory नहीं हुई Central Asia में develop हुई कुछ situations की worry और खुद की illness के कारण बाबर ने अफगान्स के साथ एक agreement करने का decide किया बाबर ने बिहार पर suzerainty का एक vague claim किया और अफगान chiefs के हाथों में ही छोड़ दिया बेंगॉल के नुसरत शाह के साथ भी बाबर ने एक treaty की और आगरा लोट गया कुछ समय बाद ही काबुल जाते समय लाहोर में बाबर की death हो गई तो दोस्तों अब तक की कहानी में हमने देखा कि किस तरह Central और West Asia में हुई political situations के चलते बाबर ने इंडिया को invade किया फिर हमने देखा Battle of Panipat और Battle of Khanwa के बारे में जिनके बाद बाबर ने इंडिया में मुगल Empire को establish किया और consolidate किया फिर हमने ब्रीफ में देखा कि कैसे Emperor बाबर ने अफगान problem से Empire को safe किया अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बाबर के advent के क्या significance थे significance of बाबर's advent into India बाबर का advent कई माइनों में significant था 1st century के कुशान Empire के downfall के बाद पहली बार काबुल और कांधार North India के किसी Empire का पार्ट बने क्योंकि ये पार्ट्स सभी Indian invasions के एक तरह से staging places थे इनको dominate करके बाबर और उनके successors ने 200 साल तक इंडिया को external invasions से security प्रवाइड की एकनामिक लिए भी अगर देखें तो काबुल और कांधार के control से इंडिया का foreign trade मजबूत हुआ क्योंकि East में China के लिए और West में Mediterranean Sea Ports के लिए जाने वाली सभी caravans का starting point यही दो cities थी Trans Asian trade का एक बड़ा share अब इंडिया के हाथ में था लोदीज और राजपूत Confederacy की power को break करके बाबर ने इस region का balance of power destroy कर दिया एक All India Empire को establish करने में एक लंबा कदम था बाबर ने इंडिया में warfare के एक नए mode को introduce किया gun powder इंडिया में पहले से known होने के बाद भी बाबर ने artillery और cavalry के skilled combination की power को show किया इसके बाद इंडिया में gun powder rapidly popular हुआ क्योंकि artillery expensive थी इसलिए उसे सिर्फ बड़े resources वाले kingdoms ही afford कर सकते थे यानि अब small kingdoms के era का end हुआ फिरोज दुगलग की death के बाद crown की prestige erode हो गई थी जिसको बाबर ने अपने military methods और personal conduct से re-establish किया अफगान्स के बीच tribal independence और equality के कारण कोई भी emperor crown की prestige को established नहीं कर पाया लेकिन बाबर Asia के most famous warriors चंगेज और तेमूर का descendant था इसलिए उसका कोई भी noble उसके equal का status claim नहीं कर सकता था सिर्फ एक तेमूरित prince ही उसको challenge कर सकता था आईए अब देखते हैं बाबर के personal character और उसकी कुछ court policies के बारे में personal account and conclusion दोस्तों बाबर एक अच्छा companion था और external disciplinarian भी अपने bigs का अच्छे से खयाल रखता था और उनकी कई गलतियों को माफ करने के लिए ततपर रहता था जब तक वो disloyal नहीं होते थे अफगान्स और इंडिया nobles की तरफ भी वो same attitude रखता था लेकिन बाबर की cruelty के किस्से भी कम नहीं है कई occasions पर उसने अपने opponents के skulls का tower बनवाया लेकिन उसकी ये cruelties को उन harsh times के context में देखा जाना चाहिए जिसमें बाबर रहा एक orthodox सुन्नी होते हुए भी बाबर ना ही bigoted था और नहीं किसी religious divine से influenced ऐसे समय में जब इरान और तुरान में शियाज और सुनीज के बीच bitter sectarian rife थी बाबर का court किसी भी तरह की sectarian और theological conflict से free रहा बाबर Persian और Arabic में deeply learned था और Turkish language का famous writer भी उसकी memoah तेजू के बाबरी world literature का एक classic consider किया जाता है उसके other works में मसनवी included है और उसने एक सूफी के work का Turkish translation भी किया वो famous poets और artists से हमेशा touch में रहा बाबर एक keen naturalist था जिसने इंडिया के flora और fauna को detail में describe किया gardens के tradition को भी उसने ही establish किया जिसमें बहता पानी होता था finally देखें तो बाबर ने state के एक new concept को introduce किया जो crown के strength और prestige पर based था जिसमें कोई भी religious और sectarian bigotry नहीं थी और culture और fine arts को carefully encourage किया जाता था इसी तरह बाबर ने अपने successors के लिए precedent और direction प्रोवाइड किया study IQ IS अब तयारी हुई